हेलो स्टूडेंट्स, तो अगर आप भी देने वाले हैं कल बिहार बोर्ड के ट्वेल्थ के सेंटअप की परीक्षा, तो शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है। तो इस वीडियो में मैंने बात किया है क्लास ट्वेल्थ के लिए 40 मैथमेटिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैंने डील किया है बिल्कुल डिटेल के साथ, जो कि कल की आपकी परीक्षा में बहुत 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 कारगर होने वाली है। तो समय निकालकर इस वीडियो को जरूर से जरूर देख लीजिएगा। तो ये जो वीडियो है वो मैंने previous year के फाइनल एग्जामिनेशन में 10 साल के क्वेश्चंस को जो है वो छांट के 40 क्वेश्चन का एक सेट तैयार किया है और इसको मैं डिटेल में आप लोगों को जो है वो बताने वाला हूं। तो डायरेक्टली बहुत सारे क्वेश्चंस तो डायरेक्टली कल एग्जामिनेशन में आ जाएंगे और अगर कुछ क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो वो जो है जो मैं टेक्निक बताऊंगा वो सारे टेक्निक आपको कल के एग्जामिनेशन में जो है वो क्वेश्चन को डील करने में आपकी पूरी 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 सहायता करेंगे। तो शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा, कहीं भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एक एक स्टेप समझिएगा। हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं राहुल सर और आप देख रहे हैं CWEH online study support and app support. अगर आप न्यू विजिटर हैं लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकॉन दबा दें और अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए, तैयारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। मैं बहुत सारे वीडियोस जो है वो लाता रहता हूं जो कि आप सारे बच्चों के लिए बेनिफिशियल होगी। साथ ही बता दूं कि ये वीडियो जो है वो आप अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर वीडियो का व्यू बहुत अच्छा जाता है तो कल मॉर्निंग सात बजे के पहले जो है मैं आप लोगों के लिए फिफ्टी फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन लेके आऊंगा, दस साल का छाट के बिल्कुल सही और जेन्युइन आंसर के साथ, पूरे टेक्निक के साथ। चलिए तो मैथमेटिक्स का ये वीडियो आज शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सारे छात्र देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो है सारे मैथमेटिक्स के क्वेश्चन हैं, सारे ऑप्शंस हैं। मैं आपको ऑप्शन तो बताऊंगा ही, साथ ही बताऊंगा कि किस टेक्निक से और कैसे जो है वो इस प्रकार के क्वेश्चन डील होते हैं, कैसे बनते हैं। पिछले साल भी मैंने एक वीडियो ठीक sent up एग्जामिनेशन के एक दिन पहले लाया था और उस वीडियो से जो है उस उस पूरे सेट से जो है लगभग लगभग दस से पंद्रह क्वेश्चन तो डायरेक्टली आ गए थे और बहुत सारे क्वेश्चन के टेक्निक जो है मतलब रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो भी परीक्षा में आए थे, तो छात्रों के लिए वो बहुत बेनिफिशियल था। तो ये वीडियो भी आप देख लीजिए, साथ ही सबों के साथ इसको शेयर भी कर दीजिए। चलिए तो इसको शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो पहला क्वेश्चन हमारा है वो द्विआधारी संक्रिया यानी बाइनरी ऑपरेशन पे है। इसमें आपको ऐसा ही रहेगा, एक नियम दिया हुआ रहेगा। देखिए एक्स बाइनरी ऑपरेशन बाई का मतलब है एक प्लस बारह एक्स प्लस एक्स बाई, और आपको दो संख्याएं दी हुई रहेगी, इसी संख्या के लिए जो है वो इस बाइनरी ऑपरेशन का जो है वो मान निकालना होगा। तो देखिए तीन और दो यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसमें तीन और दो को आप बिल्कुल इसी नियम के अनुसार से सजा के मान लिखिए। तो एक का हो गया एक, बारह का बारह और x के बदले यहाँ पे हो गया तीन, तो बारह तिया छत्तीस और एक सैंतीस, और फिर हो गया तीन दूनी छः, एक्स बाई का मतलब छः, सैंतीस और छः तैंतालीस। इसी प्रकार का क्वेश्चन रहेगा, इसी प्रकार की दो संख्याएं रहेगी, है ना, और उसको आपको ऊपर के नियम के अनुसार जो है वो बैठा के और मान निकालना होगा। तो बहुत हल्का इजी होता है इस प्रकार का क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एफ एक फलन है ए से बी में, पूछ रहा है कि इसके अनच्छादक होने के लिए क्या होगा। अनच्छादक, आच्छादक होने के लिए क्या होता है, एफ ऑफ ए को बी के बराबर होना पड़ता है। आच्छादक होने के लिए एफ ऑफ ए को किसके बराबर होना पड़ता है, बी के। और पूछ रहा है अनच्छादक, तो अनच्छादक होने के लिए ए को टुकड़ा होना पड़ेगा बी का, यानी कि बी में कुछ ऐसा एलिमेंट बच जाएगा जो एफ ऑफ ए में पूरा मैपिंग नहीं होगा, यानी एफ ऑफ ए जो है वो सबसेट होगा किसका, बी का, है ना, अनच्छादक होने के लिए। तो हमारा ए जो है वो आंसर हो गया। ये क्वेश्चन डायरेक्टली आ सकता है, ऊपर वाला क्वेश्चन रिलेटेड हो सकता है। जैसे इसमें तीन दो देखा, उसमें कोई दूसरी संख्या हो सकती है, एक्स वाई का जो रिलेशन दिया है वो कोई दूसरा रिलेशन हो सकता है। तो जैसे रहेगा मैंने बताया वैसे बनाइएगा, बाकी दूसरा क्वेश्चन डायरेक्टली आ सकता है। चलिए अब तीसरा में जो है वो रेंज निकालना है। तो पहले क्या करना होता है, रूट वाले में पहले एक बार इसको जीरो के बराबर करते हैं, तो x माइनस वन को जीरो करेंगे तो x का वैल्यू वन आ जाएगा। फिर थ्री माइनस एक्स को जीरो करेंगे तो x का वैल्यू तीन आ जाएगा। तो इसका मान जो है वो एक के बराबर या फिर तीन के बराबर हो सकता है या उसके बीच का हो सकता है। तो क्लोज इंटरवल एक तीन जो है वो इसका आंसर हो गया, है ना। चलिए अब एक संबंध दिया हुआ है ए बराबर एक दो तीन पर आर एक संबंध है, तो आर कैसा है, तो चलिए चेक करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है स्वतुल्य, तो स्वतुल्य नहीं है। स्वतुल्य होने के लिए एक दो तीन है ना, सबका जो है अपने साथ एलिमेंट होना चाहिए था। तो दो दो तीन तीन तो दिख रहा है लेकिन एक दो नहीं दिख रहा, एक एक नहीं दिख रहा है, तो ऐसे कंडीशन में ये स्वतुल्य नहीं होगा। चलिए अब आइए सममित चेक करते हैं। तो देखिए दो दो तीन तीन दिख रहा है, ये अपने आप में सममित है। अब देखिए दो तीन दिखने के बाद तीन दो भी दिख रहा है, है ना। सममित का मतलब होता है ए बी अगर बिलोंग कर रहा है तो बी ए भी बिलोंग करे। तो देखिए तीन एक बिलोंग, तीन दो बिलोंग कर रहा है, तो देखिए दो तीन बिलोंग कर रहा है तो तीन दो भी बिलोंग कर रहा है, तो ये सममित हो रहा है। अब चलिए चलिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ था, स्वतुल्य नहीं हुआ, सममित हो गया। तो सममित हो गया तो कंफर्म है कि कहीं पे बी और सी का तो ऑप्शन है ही नहीं, है ना, कि दोनों हो सकता है। तो सममित हो गया तो यहीं पे रुक जाएंगे, सममित में लगा देंगे, ठीक। चलिए अब देखिए यहाँ पे इस प्रकार का क्वेश्चन रह सकता है, ये क्वेश्चन डायरेक्टली भी आ सकता है, नहीं तो दूसरा भी क्वेश्चन पूछ सकता है। इसको निकालने का मैं एकदम ऑब्जेक्टिव में शॉर्ट तरीका बताता हूँ, ठीक है, कि किस तरीके से एकदम शॉर्ट तरीके तरीके से आप इसको क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। कुछ नहीं करना है, एक्स खाली आप निकाल लीजिए, एक्स निकाल लीजिए और जो आएगा ना एक्स निकाल लीजिए, इस पूरे फंक्शन से आप एक्स निकाल लीजिए और जो आएगा उसी को आप लिख दीजिए। जैसे देखिए अगर आप इससे एक्स निकाल लेते हैं, किससे एक्स निकालने के लिए क्या करना होगा, इस तीन को इधर भेजना होगा, तो हो जाएगा f of x minus three और बटा में क्या होगा, एक्स निकालना है ना, बटा में टू हो जाएगा। तो जो हमारा आंसर अभी जो एफ ऑफ एक्स दिख रहा है इसको एक्स बना दीजिए, तो हो गया एक्स माइनस थ्री बटा टू। तो एक्स माइनस थ्री बटा टू कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है। जब भी कोई फलन दे दे और एफ इनवर्स एक्स निकालने के लिए कहे तो मैं ऑब्जेक्टिव का तरीका बता रहा हूँ, इसका एक्चुअल तरीका अलग होता है। तो कुछ मत कीजिए, इससे आप एक्स निकाल लीजिए और एक्स निकालने के बाद जो एफ ऑफ एक्स है उसको एक्स बना दीजिए, जहां पे आपको मिल जाए वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
पांचवा नंबर क्वेश्चन हमने देख लिया। चलिए छठे नंबर क्वेश्चन की ओर देखते हैं। ये देखिए क्वेश्चन ऐसा ही रहेगा और बिल्कुल सेम टू सेम इस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। इसमें देखिए दो तरीके का क्वेश्चन पूछता है, एक पूछता है कोटि, एक पूछता है घात। तो कोटि का मतलब होता है कितना बार ज्यादा से ज्यादा डिफरेंशिएशन हुआ है। तो देखिए दो बार हुआ है, कितना बार ज्यादा से ज्यादा डिफरेंशिएशन हुआ है, दो बार हुआ है, तो इसकी जो कोटि है वो हो गई दो, ऑप्शन नंबर ए। अब अगर पूछता कि इसका घात क्या है, तो जो कोटि रहेगा ना उसी का घात देखिएगा, ऐसे नहीं कर दीजिएगा कि भैया इसका घात तीन है, तीन नहीं, कोटि कौन है, कोटि ये है तो घात भी इसका यही होगा, ठीक है, एक होगा घात, ठीक है। तो अभी कोटि का पूछ रहा था, कोटि का मतलब मैक्सिमम कितना बार डिफरेंशिएशन हुआ है, तो दो बार, तो आंसर हो गया ए, दो। चलिए मूल बिंदु से गुजरने वाले रेखा के समूह का अवकल समीकरण क्या होगा। चलिए तो जो मूल बिंदु से गुजरती है वो होता है y is equal to m x. तो हम एक काम करते हैं, हमको इधर रहने देते हैं, x को इधर लेके चले आते हैं। तो ये हो गया y बटा x is equal to m, है ना, y बराबर एम एक्स मूल बिंदु से गुजरता है। अब जब इधर वाले का डिफ्रेंसिएशन करेंगे m का तो, तो जीरो हो गया। अब देखिए नीचे हो गया एक्स स्क्वायर, ऊपर हो गया, नीचे हो गया एक्स स्क्वायर, ऊपर हो गया एक्स इंटू डी वाई बटा d x, x into d y बटा डी एक्स, फिर हो गया माइनस वाई का वाई, फिर एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन। ये एक्स स्क्वायर जीरो की तरफ जाके खत्म हो गया। इधर हमारा कितना बच गया, इधर हमारा बच गया एक्स डी वाई बटा डी एक्स, है ना, और फिर माइनस में हो गया कितना, एक्स बराबर जीरो। तो ये सॉरी एक्स नहीं बाई, बाई, तो फिर बाई उधर चला जाएगा तो हो जाएगा एक्स डी वाई बटा d x is equal to y. तो एक्स डी वाई बटा d x is equal to y हमको यहाँ दिख रहा है, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं। पूछ रहा है कि बताओ कि जो हमारा a is equal to one two three four है, इसमें क्या a का मोड जीरो है। चलिए मोड निकालते हैं, चार इकाई चार, चार में से तीन दूनी छः गया, जीरो नहीं है, दो नहीं, जीरो नहीं है, माइनस दो है, तो जीरो ये खत्म हो गया। अब जब माइनस दो होता है, जब भी ए का मोड का जो वैल्यू है, ए का जो डिटर्मिनेंट होता है उसका वैल्यू जब जीरो के बराबर नहीं होता है तो ए इनवर्स का अस्तित्व हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगर जीरो हो जाता तो या तो जीरो दिया हुआ है तो जीरो मारते, नहीं तो लिखते ए इनवर्स का अस्तित्व नहीं है, ठीक है। अगर ऑप्शन जो रहता वो कर लेते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है बाई, बाई में साइन इनवर्स में सेक इनवर्स इतना जोड़ना है, तो देखिए जब सेक को कॉसेक कॉस में कन्वर्ट करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे चला जाएगा, तो जो हमारा बाई है वो कैसा हो जाएगा, बाई हमारा हो जाएगा cos inverse root over x minus one बटा root over x plus one, और यहाँ पे देखिए साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो एक फॉर्मूला होता है cos inverse x plus sine inverse x, उसका मतलब होता है नब्बे, तो बाई का वैल्यू हो गया नब्बे। अब जब बाई का डिफ्रेंसिएशन करेंगे नब्बे का तो जीरो हो जाएगा, तो इसका हो गया ऑप्शन नंबर डी। इसको ध्यान रखिएगा, दोनों जो हैं जो साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, दोनों जो है प्लस में है और दोनों के, के बगल में जो मान है वो दोनों सेम हो जाएगा। अभी उल्टा दिख रहा है लेकिन सेक को जब कॉस में कन्वर्ट करेंगे कॉस इनवर्स में तो वो सेम हो जाएगा इसके, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो जाता है नब्बे, नब्बे का डिफ्रेंसिएशन जीरो। चलिए अब अगला क्वेश्चन है कि वाई बराबर x square plus three x minus four, तो वक्र के एक एक पर अभिलंब की ढाल कितना है। तो पहले इसका अभिलंब निकालिए, पहले इसका डिफ्रेंसिएशन निकालते हैं। इसका डिफ्रेंसिएशन हो गया टू एक्स प्लस थ्री। आप टू एक्स प्लस थ्री जो देख रहे हैं उसको पलट दीजिए और माइनस में डाल दीजिए, क्योंकि अभिलंब की ढाल होती है माइनस वन बटा डी वाई बटा डी एक्स, तो इसको उलट देंगे तो टू एक्स प्लस थ्री हो गया। अब एक्स का वैल्यू एक डाल दीजिए, तो एक डालिएगा तो दो एक आई दो और तीन पाँच, यानी माइनस एक बटा पाँच, तो माइनस एक बटा पाँच कहाँ है, यहाँ है, ये हमारा आंसर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। वाई बराबर दिया हुआ है सेक टेन इनवर्स एक्स, तो डी वाई बटा डी एक्स। चलो तो पहले इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो सेक को पहले टेन में कन्वर्ट कर दीजिए, तो सेक को टेन में कन्वर्ट करेंगे तो root over one plus tan square, और जो बगल में दिया हुआ है टेन इनवर्स एक्स वो हो गया। तो ये टेन स्क्वायर और टेन इनवर्स एक्स खत्म हो गया, तो एक्स पे स्क्वायर चढ़ गया, तो हमारा फाइनल फंक्शन बन गया one plus x square, one plus x square, one plus x square का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा, तो पहले एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स, फिर रूट ओवर समथिंग का वन बटा टू रूट समथिंग, यानी two root one plus x square, तो टू टू कट गया है ना, बच गया एक्स बट्टा root over one plus x square, तो एक्स बट्टा root over one plus x square यहाँ है। अब देखिए यहाँ पे एक समतल का समीकरण दिया हुआ है, इसके समांतर समीकरण बोल रहा है, तो जो समतल दिख रहा है उसका समांतर निकालने के लिए जेड तक जितना है उतना ही लिख देंगे और बाकी लास्ट में जो है वो प्लस के डाल देंगे कांस्टेंट टर्म के बदले। तो जेड तक देखिए यहाँ पे सेम टू सेम लिख दिया गया है और लास्ट में थ्री के बदले जो है वो एक कांस्टेंट के डाल दिया गया है, तो हमारा सी जो है वो राइट आंसर है। किसी भी तल के समांतर तल का समीकरण जेड तक उसका सारा सेम होता है और कांस्टेंट टर्म के बदले चेंज हो जाता है, तो उसके बदले एक कांस्टेंट आ जाता है। चलिए अब यहाँ पे देखिए दो घटना है, पी ऑफ ए और पी ऑफ बी का value P of A intersection B दे दिया है, तो पी ऑफ ए बटा बी निकालने के लिए कह रहा है। पी ऑफ ए बटा बी का एक फॉर्मूला होता है, पी ऑफ ए बटा बी बराबर होता है P of A intersection B, P of A intersection B बटा पी ऑफ बी, है ना। तो P of A intersection B का वैल्यू कितना है, एक बटा पाँच है, और पी ऑफ बी का वैल्यू एक बटा चार है। तो चलो दोनों को बटा करते हैं, एक बटा पाँच बटा एक बटा चार, तो चार ऊपर चला गया, चार बटा पाँच हमारा आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, ए और बी का वैल्यू दिया हुआ है तो ए डॉट बी निकालना है। ए डॉट बी निकालना बहुत आसान है, आई को आई के साथ, जे को जे के साथ, के को के के साथ गुना करके जोड़ दीजिए। तो देखिए चार दूनी आठ, ठीक है, फिर ये हो गया दो पचे दस माइनस में, और फिर हो गया एक इकाई एक, है ना। एक एक आई एक हो गया प्लस में, तो आठ एक नौ, नौ में से दस गया माइनस एक, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, ये जो है वो integration, properties of definite integration से क्वेश्चन है, है ना। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, सबसे पहले ये देखा जाता है कि अंदर वाला जो फलन है वो समफलन है कि विषम फलन है। अब समफलन विषम फलन किसको बोलते हैं? समफलन उसको बोलते हैं जो निगेटिव को निगल जाता है। मतलब अगर यहाँ पे x के बदले आप माइनस एक्स डालिएगा और बाहर जो और बाहर जो निकलेगा, है ना, माने x के बदले अगर माइनस एक्स डालिएगा आप और बाहर वो आराम से, मतलब x बाहर नहीं निकलेगा, वो x को अपने अंदर पचा जाएगा। यानी x को भरने से अगर कोई फर्क नहीं पड़ता है फंक्शन पे तो उसको समफलन बोलते हैं, ठीक है। अगर कोई फलन समफलन है तो उसका जो इस प्रकार का इंटीग्रेशन है वो अलग तरीके से निकलता है, ठीक है। और विषम फलन किसको बोलते हैं? अगर x का वैल्यू निगेटिव रखें और वो निगेटिव को पचा नहीं पाया, अगर वो निगेटिव बाहर चला गया तो उसको विषम फलन बोलते हैं। तो ये वाला देखिए एक विषम फलन है, ठीक है, क्योंकि साइन पे पावर नाइन एक्स, यही अगर साइन स्क्वायर एक्स होता या साइन पे कोई सम संख्या होती तब ये समफलन हो जाता, लेकिन अभी ये विषम फलन है। तो नियम होता है कि विषम फलन में अगर माइनस ए से ए और कोई विषम फलन यहाँ पे होता है तो इसका इंटीग्रेशन सीधे जीरो हो जाता है, कुछ करने उड़ने की जरूरत नहीं है, प्रॉपर्टी ऑफ इंटीग्रेशन से सी हो गया इसका आंसर। चलिए अब आगे आइए, दो पासों पर एक साथ द्विक प्राप्त करने की क्रिया की संभावना। पहले द्विक समझ लेते हैं, द्विक किसको बोलते हैं। द्विक बोलते हैं, देखते हैं जब दो पासा डालते हैं तो बहुत सारी चीजें बनती है, उसमें एक एक भी बन सकती है, दो दो भी बन सकती है। तो जब दो पासा फेंकते हैं तो टोटल छत्तीस होता है संभावना, उसमें एक एक दो दो वाला कितना पीस होता है, छह पीस, इसी को द्विक बोलते हैं। तो छह बटा छत्तीस, यानी कि द्विक की संभावना छह और टोटल संभावना छत्तीस, तो एक बटा छह हमारा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे आइए, ये तीन चीजें दी हुई है, पूछ रहा है कि एबीसी के बारे में आप क्या कर सकते हैं, तो चलो देख लेते हैं। चलिए घटाइए, छह में से दो गया चार, ऐसे ही निकलता है, है ना, ये समरेखीय या असमरेखीय निकालने के लिए यही होता है। दूसरा से पहला को पहले घटाइए, फिर माइनस जे माइनस जे तो माइनस टू, उसके बाद इससे इसको घटाइए तो फिर देखिए एक, ठीक है, तो दोनों घटाया। अब चलिए इससे घटाते हैं, चौदह में से छः गया तो आठ, फिर देखिए माइनस पाँच और फिर माइनस जब करेंगे तो प्लस ये माइनस चार हो जाएगा, प्लस में चला जाएगा ये, फिर चार में से दो गया तो दो, तो देखिए सब दुगना है, देखिए चार दूनी आठ माइनस दो दूनी चार और एक दूनी दो, तो दुगना से मतलब नहीं होता है, मतलब यही होता है कि अगर इसका इसका घटाओ इसका इसका घटाओ जो आया है, तो कहने का मतलब है कि अगर दोनों समान रेशियो में है, प्रोपोर्शनल है, समानुपाती है, तो समझ लीजिए कि ये सभी संरेखी हैं, तो ए बी सी जो है वो संरेखी हो गया। चलिए अब आगे आइए, f of x is equal to इतना दिया हुआ है, सी का मान निकालना है, कुछ नहीं होता है, रोले प्रमेय में सी जो है वो एफ डैश सी जीरो होता है, तो इसको कीजिए टू एक्स माइनस वन का हो गया माइनस जीरो बराबर जीरो, अब सी एक्स के बदले सी डाल दीजिए तो सी का वैल्यू भी यहाँ जीरो हो जाएगा, है ना, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अब बोल रहा है कि किसी वक्र का अभिलंब एक्स अक्ष के समांतर है, है ना। तो एक्स अक्ष के अभिलंब के एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब क्या हो गया, अभिलंब के एक्स अक्ष का समांतर होने का मतलब क्या हो गया, अभिलंब के एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब हो गया माइनस वन बटा डी वाई बटा d x is equal to कितना हो गया, जीरो, है ना। अभिलंब के एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब है कि जो अभिलंब की ढाल होती है माइनस वन बटा डी वाई बटा डी एक्स, वो कितना हो जाएगा हमारा जीरो। तो ऐसे कंडीशन में जब हम इसको पलटेंगे, वन सेकेंड, तो ऐसे कंडीशन में जब हम इसको पलटेंगे, इसको ऊपर ले जाएंगे, तो डी वाई बटा डी एक्स का वैल्यू हमारा निगेटिव हो, हो जाएगा। ये एक काम करते हैं, डी एक्स को ऊपर लेके चले जाते हैं, तो डी एक्स बटा d y minus d x बटा डी वाई का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में माइनस को इधर कर देंगे तो डी एक्स बटा डी वाई जीरो होना चाहिए। कहीं है डी एक्स बटा डी वाई, ये यहाँ है डी एक्स बटा डी वाई जीरो। देखिए अभिलंब का मतलब होता है माइनस वन बटा डी वाई बटा डी एक्स, ये जीरो हो गया। जीरो एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब है कि उसकी ढाल जीरो हो जाएगी, तो डी एक्स का ऊपर चला गया, डी एक्स बटा डी वाई माइनस में जीरो, तो डी एक्स बटा डी वाई हमारा जीरो हो गया, ठीक है। चलिए अब इसको जोड़ लेते हैं, टू टेन इनवर्स वन बटा थ्री और टेन इनवर्स वन बटा सेवन। ये तो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाएगा, मैं इसका प्रोसेस आपको बता देता हूँ। इसमें क्या कीजिएगा, टू टेन थीटा का फॉर्मूला लगा दीजिएगा, तो ये हो जाएगा टेन, फिर दो गुना एक बटा तीन यानी दो बटा तीन, फिर वन बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो एक बटा नौ, यानी यहाँ पे हो गया आठ बटा नौ, ठीक है। तो तीन से ये कट गया तीन बार का, दो से ये कट गया चार बार का, यानी टेन इनवर्स चार बटा तीन बचा, बचा टेन इनवर्स चार बटा तीन, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है मैं बता दूं, टेन इनवर्स टू गुना एक्स और बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब फिर इसमें जुड़ जाएगा कितना, टेन इनवर्स एक बटा सात, तो इसका फॉर्मूला होता है tan inverse a plus b बटा वन माइनस चार बटा तीन गुना एक बटा सात, तो सतिया इक्कीस, इक्कीस में से चार गया सत्रह नीचे, इक्कीस तो कट गया, इसका भी एलसीएम सच और अट्ठाईस और नौ, सच और अट्ठाईस और नौ है ना, टेन इनवर्स सैंतीस बटा सत्रह, यहाँ पे कुछ डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। आप इसमें निकाल लेंगे, फॉर्मूला वही है, ठीक है, देख लेंगे कौन सा है, हो सकता है ऑप्शन भी गलत रह सकती है, है ना, हो सकता है कट भी जाए, है ना, कटने के बाद हो सकता है कोई वैल्यू दे दे, देख लेंगे आपकी कितना हुआ, है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, y is equal to log x to the power x, तो इसका x बाहर चला जाएगा, y is equal to बाहर नहीं नीचे चला जाएगा, x log x। चलो इसका कर लेते हैं इंटीग्रे डिफ्रेंसिएशन। तो फर्स्ट फंक्शन x, फिर log x का डिफ्रेंसिएशन वन बटा x plus second function log x, है ना, और फिर x का वन कट गया, वन प्लस लॉग एक्स आना चाहिए, वन प्लस लॉग एक्स कहीं नहीं है, इनमें से कोई नहीं, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए फिर द्विआधारी संक्रिया है। ए बी का मतलब क्या होता है, ए बी का यहाँ मतलब हो जाता है a square plus b square. तो पहले एक दो के लिए निकालिए, देखिए पहले एक दो के लिए निकालिए, एक का स्क्वायर दो का स्क्वायर चार पाँच हो गया, अब बच गया पाँच और छः, अभी देखिए यहाँ पे एक द्विआधारी संक्रिया छोड़ दिया है, अब बच गया पाँच छः, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस और छः का स्क्वायर छत्तीस, तो पच्चीस और छत्तीस इकसठ हो गया। ऑप्शन नंबर सी हमारा हो गया राइट आंसर। चलिए अब इसमें क्या कीजिए, अंदर वाले को जेड मानिए, तो नीचे तो जेड अगर one plus log x z हमारा हो गया तो वन बटा एक्स डी एक्स हो गया डी जेड, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया हमारा जेड स्क्वायर डी जेड, तो जेड क्यू बटा तीन प्लस सी, तो जेड क्यू का मतलब हो गया वन प्लस एक्स को क्यू कर दीजिए बटा तीन plus c, option number A इसका हो गया राइट आंसर, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसमें भी अंदर वाले को आप जेड मान लीजिए, तो वन बटा एक्स स्क्वायर प्लस ये हो गया डी जेड, तो ये भी जेड स्क्वायर हो गया, तो जेड क्यू बटा तीन यहाँ भी होगा और प्लस हमारा इसमें सी नहीं होगा, ये डेफिनेट इंटीग्रेशन है। तो जेड क्यू बट्टा तीन हमारा हो गया, तो जेड क्यू का, का मतलब हो गया टेन इनवर्स एक्स का क्यू, टेन इनवर्स एक्स का क्यू और बटा तीन, तो जीरो जब पुट होगा तब तो खत्म ही हो गया, एक पुट होगा तो टेन इनवर्स एक्स का मतलब हो गया पैंतालीस डिग्री, तो पैंतालीस का क्यू बटा तीन, पैंतालीस का मतलब हो गया पाई बटा फोर, पाई बटा फोर का क्यू और फिर बटा में तीन था, है ना, तो पाई क्यू, पाई क्यू बटा चौसठ, पाई क्यू बटा चौसठ, चौसठ दिया एक सौ बानवे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे पाई क्यू बटा चौसठ तो दिया है, ये तो था नहीं, लेकिन यहाँ पे देखिए पाई स्क्वायर दे दिया है फंसाने के लिए आपको, तो डी नंबर जो है वो इसका आंसर हो गया। अब चलिए ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं उसमें क्या होगा, ये आ, हमारा मोड फंक्शन है, तो मोड फंक्शन होगा माइनस टू से जीरो तक का होगा पॉजिटिव, माइनस टू से जीरो तक का होगा पॉजिटिव सॉरी निगेटिव, और फिर इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा जीरो से टू तक, फिर पॉजिटिव एक्स लेंगे, ये ऐसे ही टूटता है, है ना, निगेटिव वैल्यू के लिए निगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू के लिए पॉजिटिव, ठीक है। अब दोनों का आप कर दीजिए यहाँ पे इंटीग्रेशन, दोनों को जोड़ दीजिए, जो आंसर आएगा वो आएगा। चलिए अब आगे चलते हैं। पी ऑफ ए का वैल्यू तीन बटा आठ, पी ऑफ बी का वैल्यू पाँच बटा आठ, ए यूनियन बी, तो पी ऑफ बी बटा ए निकालना है। फिर यही होगा ए इंटरसेक्शन बी पहले हमको निकालना पड़ेगा। तो ए इंटरसेक्शन बी का फॉर्मूला क्या होता है, P of A P of B और फिर माइनस हो जाता है। चलिए इन दोनों को जोड़ देंगे तो एक हो जाएगा, एक में तीन बटा चार चला जाएगा तो एक बटा चार बचेगा, ठीक है। तो एक बटा चार ऊपर और बटा में फिर पी ऑफ ए, इसका फॉर्मूला यही होगा ना, P of B intersection A या ए इंटरसेक्शन बी, जो कि एक बटा चार और फिर बटा में पी ऑफ ए तो तीन बटा आठ, तो आठ जो है वो बटा के बटा में होने की वजह से ऊपर चला गया, तो दो बार का कट जाएगा, तो दो बटा तीन इसका आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर सी, है ना। चलिए आगे देखिए, ये देखिए एक फॉर्मूला होता है कि अगर ए जो है वो कितने भी कोटि का है, ये दो कोटि का है, तो k into mod of A जो होता है इसके लिए हो जाता है k पे power n into mod of A, तो इसकी कोटि दो है तो k पे पावर दो, अब k के बदले देखिए अंदर में दो है तो दो, तो दो पे पावर दो हो गया चार into mod of A, option number B. ध्यान रखेगा ये फॉर्मूला, डायरेक्टली ये फॉर्मूला पूछेगा नहीं तो इसी प्रकार का क्वेश्चन पूछेगा। आप देखिए इसका व्युत्क्रम निकालना है तो cos into cos cos square minus minus plus sine square, तो कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर का वैल्यू वन। अब इसका व्युत्क्रम निकालना है तो बहुत आसान है, कॉस को इधर कर दीजिए, कॉस को इधर कर दीजिए। अगर यहाँ पे दूसरा दूसरा रहता तो हो जाता, ये एक्सचेंज हो जाता है। तो कॉस का कॉस रह गया, यहाँ भी कॉस का कॉस रह गया। अब इस इन दोनों पे माइनस लगा दीजिए, तो जहाँ पे माइनस था ये प्लस हो गया और जहाँ पे प्लस था वहाँ पे माइनस हो गया। ध्यान रखिएगा, ये निकालने का बहुत आसान तरीका है। फिर से एक बार समझ लीजिए क्या किया, cos into cos cos square और फिर minus sine into sine sine square, तो प्लस में चला गया cos square theta plus sine square theta. जब एक हो जाए तो, जब मान अगर एक से दूसरा होता, दूसरा तरीके का मान होता तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम क्रिएट करता। अब है कि सेम टू सेम मान है तो देखिए अब क्या कीजिए, इसका इनवर्स निकलने के निकालने के लिए एक जब मान हो जाए तो इस कॉस को यहाँ, इस कॉस को यहाँ, तो चूंकि दोनों कॉस है तो कोई फर्क नहीं पड़ा, कॉस थीटा कॉस थीटा रह गया। अब इन दोनों टर्म पे निगेटिव लगा दीजिए, तो ये वाला टर्म माइनस साइन थीटा हो गया, ये वाला टर्म प्लस साइन थीटा हो गया। तो ऐसे कंडीशन में देख लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ए बराबर एक दो तीन चार है, कैसा संबंध है, तो स्वतुल्य तो होगा नहीं क्योंकि एक एक दो दो तीन तीन चार चार कुछ नहीं दिख रहा है। चलिए संक्रामक चेक कर लेते हैं, एक तीन दिख रहा है, तीन एक दिख रहा है, ठीक है, तो एक एक दिखना चाहिए, नहीं दिख रहा है। चलिए एक तीन दिख रहा है तो तीन एक दिख रहा है, दो चार दिख रहा है तो चार दो भी दिख रहा है, बहुत अच्छे, दो तीन दिख रहा है लेकिन तीन दो नहीं दिख रहा है, तो सममित भी नहीं। ऑप्शन नंबर डी हो गया इसका राइट आंसर। यहाँ भी देखिए देखिए एफ ऑफ एक्स निकालने के लिए दिया है, तो क्या हो गया, एफ एफ इनवर्स एक्स निकालने के लिए दिया है, तो एफ ऑफ एक्स माइनस चार बटा पाँच ये हो गया। यहाँ पे देखिए मिस्टेक कर दिया, एक्स माइनस फोर यहाँ पे देना चाहिए था, तो देखिए इसको एक्स बना दिया तो एक्स माइनस चार बटा पाँच बी हमारा सही आंसर हो गया, है ना। चलिए अब देखिए यहाँ पे फिर से एक बाइनरी ऑपरेशन है, इसका तत्समक अवयव हमको निकालना है। तत्समक अवयव का मतलब हुआ जो डाला वही निकल जाए, है ना, जो डाला वही निकल जाए, ए बाइनरी ऑपरेशन ई, है ना। तो मान के चलो कि ए बी निकाला मैंने, ए प्लस बी और sorry A binary operation E, तो हमारा क्या निकल जाए, जो डाला वही निकल जाए, यानी ए का ए निकल जाए। चलिए ए बाइनरी ऑपरेशन ई का मतलब क्या हो गया, ए प्लस ई, यही ए ई हमको निकालना है, plus one is equal to A, A A cut गया, ई का वैल्यू हो गया माइनस वन, यानी माइनस वन जो है वो इसका तत्समक अवयव है, ठीक है। माइनस वन के साथ किसी का भी निकाल देंगे तो इसका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, sine sec inverse x plus cosec inverse x. अब यहाँ पे क्या होगा कि sine sec inverse x cosec inverse x का वैल्यू भी उतना ही होता है, पाई बटा टू, तो साइन पाई बटा टू का वैल्यू ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे आइए, डेल्टा का मान निकालना है, दस छक साठ, साठ में से साठ गया जीरो, ठीक है, दस छक साठ, साठ में से साठ गया जीरो। चलिए आगे बढ़िए, जीरो का मान निकालना, इसमें एक्स का मान निकालना है, थ्री एक्स बराबर थ्री एक्स माइनस आठ दिया चौबीस बराबर जीरो, तो थ्री एक्स का वैल्यू हो गया चौबीस, तो एक्स का वैल्यू हो गया आठ, ठीक है, तो आठ हमारा आंसर हो गया बी।
अब चलिए यहाँ पे ए स्क्वायर का वैल्यू निकालना है, तो ए इंटू ए यानी आई जीरो जीरो आई, इसको हमको गुना करना है आई जीरो जीरो आई से, ठीक है। तो I into I I square, I square का वैल्यू माइनस वन होता है, तो आंसर हमारा या तो ये होगा या ये होगा, ठीक है। अब देखिए अच्छे तरीके से देख लीजिए, आई आई का वैल्यू होता है कितना, आई आई का वैल्यू होता है माइनस वन, तो यहाँ पे देखिए माइनस वन या तो ये या ये होगा। आप देख लीजिए लास्ट वाला, ठीक है, चलो लास्ट वाला देख लेते हैं, I zero zero I, I zero zero I, चलिए लास्ट वाला देख लेते हैं, इसका इसके साथ जीरो आई स्क्वायर, तो यहाँ पे भी आई स्क्वायर बनेगा यानी minus one, option number B हमारा राइट आंसर है। चलिए अब देखिए यहाँ पे दो दो बाई दो का है, तो ए इनवर्स का मोड कितना होगा। किसी भी आ, किसी भी जो हमारा आव्यूह होता है, किसी भी आव्यूह का डिटर्मिनेंट और उसके व्युत्क्रम का डिटर्मिनेंट सेम ही होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखिए इसका सहखंडज निकालना है, वही बहुत आसान है। देखिए फिर एक एक को एक्सचेंज एक्सचेंज कर दीजिए, तो एक एक ही रह गया। अब दोनों पे नेगेटिव लगा दीजिए, माइनस दो माइनस दो, कहाँ हो गया, ये हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब आगे आते हैं, ए इंटू बी, चलो गुना करें, एक गुना जीरो जीरो, एक गुना एक एक, यहाँ पे एक हो गया, फिर एक गुना एक एक, और एक गुना जीरो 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 हो गया, ठीक है। उसके बाद जीरो गुना जीरो जीरो, फिर एक गुना एक एक, फिर जीरो गुना एक जीरो, और एक गुना जीरो जीरो, तो ये हो गया हमारा, यहाँ तो कोई भी ऑप्शन नहीं दे रहा है, एक सेकंड फिर से रुक जाए, एक गुना जीरो जीरो और एक गुना एक एक, फिर एक गुना एक हमारा हो गया जीरो, एक गुना एक हो गया एक, फिर एक गुना एक एक, एक गुना एक एक, एक गुना जीरो जीरो, तो एक हो गया, फिर जीरो गुना जीरो जीरो, एक गुना एक एक, और फिर जीरो, है ना। ये वाला हमारा हो गया बी नंबर, ठीक है। इसमें गुना कैसे होता है बता दूं, इसका गुना इससे, फिर इसका गुना नीचे वाले से, फिर इसका गुना इससे, फिर इसका गुना नीचे वाले से, फिर इसका गुना ऊपर वाले से, इसका गुना नीचे वाले से, फिर इसका गुना ऊपर वाले से, इसका गुना नीचे वाले से, बी इसका आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इसको कैसे बनाऊंगा, तो कॉस टू एक्स को तोड़ दूंगा मैं cos square x minus sine square x में, है ना, और फिर इसको तोड़ दूंगा cos x plus sine x और cos x minus sine x में। तो जब ये cos x plus sine x में जाएगा तो इससे कट जाएगा, और जब cos x minus sine x में जाएगा तो इसका हो जाएगा डिफ्रेंसिएशन, ठीक है। तो फाइनली ये हो जाएगा वन बटा जेड और डी जेड, तो ये लॉग मोड ऑफ जेड हो जाएगा, तो लॉग मोड ऑफ जेड के अनुसार हमारा ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे देखिए, जब दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट सेम हो जाए तो उनके बीच का कोण 45 डिग्री होता है, ऑप्शन नंबर सी। अब आइए, ताश के बामन पत्तों में से एक पत्ता खींचा जाता है तो इसके इक्का होने की क्या संभावना है? तो बामन पत्ता और इक्का चार होता है, कौन सा इक्का ये तो दिया नहीं है, तो एक बटा तेरह इसका आंसर हो गया बी। तो बच्चों 40 क्वेश्चन को मैंने पक्का डील किया आप लोगों के लिए और बहुत मेहनत की है। तो चलिए मिलता हूँ। तो वीडियो कैसी लगी ये कमेंट में जरूर बताइए। अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो कर दे। कल मॉर्निंग सात के पहले मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन फिजिक्स के, और वो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो शेयर कर दीजिए जरूर से जरूर। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दे, कल मॉर्निंग में आएगी वीडियो और वो आप लोगों के लिए बहुत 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 बेनिफिशियल रहेगी। मिलता हूँ इसी एनर्जी के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।